फिल्म जोधा अकबर में जिस तरह से राजा अकबर भेष बदल कर बाजार जाया करते थे और वहां के हालातों का जायजा लिया करते थे, वैसा ही एक दृश्य Ambikapur में देखने को मिला। यहां पर Sarguja के कलेक्टर और SDM किसान ने किसानों की समस्या को जानने के लिए अपना भेष बदल लिया और खुद किसान बनकर उपार्जन केंद्र पहुंच गए। जिस तरह से एक किसान उपार्जन केंद्र में धान बेचने के लिए ट्रैक्टर के साथ आता है, लाइन में लगता है, टोकन लेता है और फिर अपनी फसल को बेच पाता है, ये सभी पड़ाव Sarguja के कलेक्टर ने बखूबी पूरे किए ताकि वो किसानों की समस्या को बेहतर तरीके से समझ पाए और उनका समाधान निकाल पाए।
आ, देखिए, धान खरीदी अभी जो है प्रदेश में चल रही है, तो Sarguja जिले में जैसे नॉर्मली होता ये है कि जब मीटिंग ली जाती है जो बंद कमरों में, तो किसान की जो एक्चुअल समस्या है, जो उसको धान बेचते समय या फिर बैंक से पैसे निकालते समय जो दिक्कत आती है, वो बहुत हद तक पता नहीं चल पाता। तो कलेक्टर साहब ने तय किया कि एक किसान के वेश में जा कर के एक्चुअल उनकी समस्याओं को समझा जाए और जाना जाए। माननीय मुख्यमंत्री जी और Chhattisgarh शासन से भी निर्देश है कि किसानों को किसी प्रकार से कोई समस्या ना हो, कोई परेशानी ना हो और एक विधिवत तरीके से और सुव्यवस्थित तरीके से धान खरीदी का संचालन हो। तो इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए आज माननीय कलेक्टर साहब के द्वारा एक अधिकारी के रूप में नहीं, एक किसान के रूप में पेटला धान खरीदी केंद्र का निरीक्षण किया गया और एक आम किसान के जैसे ही लाइन में लग कर के टोकन कटवाना और अपने धान को तौलाई कराना, उतरवाना, हमाली के जैसा काम करना और पूरी जो एक किसान वहाँ पर चीज़ों को फेस करता है, सब सभी प्रक्रियाओं से गुजर करके उन्होंने बारीकी से अवलोकन किया।
खास बात ये रही कि इस दौरान किसी भी कर्मचारी और अधिकारी ने उन्हें नहीं पहचाना। इसके बाद कलेक्टर जिला सहकारी बैंक पहुंचे और लाइन में लगकर बैंक से पैसे निकालते हुए भी नजर आए। खरीदी केंद्र के निरीक्षण के दौरान कलेक्टर किसानों के साथ अधिकारियों के व्यवहार का भी आकलन किया। जब ये बात सभी को बताया गया कि वो Sarguja कलेक्टर हैं, तो सभी बहुत चक्के रह गए। जिसके बाद कलेक्टर ने समिति प्रबंधन को निर्देश जारी करते हुए किसानों को खरीदी केंद्र में किसी भी प्रकार की समस्या न आने के निर्देश दिए।